नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज हम बात कर लेते हैं कुछ March April में उगाई जाने वाली सब्जियां आसानी से हम गर्मियों के लिए कौन कौन सी सब्जियां तैयार कर सकते हैं अपने होम gardening में। तो सबसे पहले सब्जी की हम बात करते हैं भिंडी की। भिंडी को हम आसानी से मार्च में लगाते हैं, मार्च के एंडिंग में। उसके बाद जो है वो ये अच्छे से मतलब अप्रैल में तैयार हो जाती है हार्वेस्टिंग के लिए। तो ये गर्मियों में बहुत अच्छी रहती है, खाने में भी स्वादिष्ट होती है और इसको इजीली हम अपने gardening में लगा सकते हैं। दू, दूसरी सब्जी की अगर हम बात करें तो दूसरे नंबर पे है हमारा पालक। पालक को भी हम गर्मियों में अच्छे से उगा सकते हैं। हर सब्जी में इसको बारीकी करके डाला जा सकता है और इसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। इसमें आयरन होता है जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो ये भी गर्मियों में हम आसानी से जो है वो इसको उगा सकते हैं अपने होम gardening में। तीसरे नंबर की सब्जी की अगर हम बात करते हैं तो हम कद्दू, लौकी की बेलें आसानी से गर्मी में लगा सकते हैं और खाने के लिए ये बहुत स्वादिष्ट बनती हैं, काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशियस होती है खाने में। आप दूर दूर तक देख सकते हैं, यहाँ पे सपोर्ट की सहायता से इनको सपोर्ट लगा दी गई है अब, क्योंकि आगे को ये क्लाइंब करती जाएंगी, इनको स्पेस चाहिए बढ़ने के लिए। चौथे नंबर की हमारी जो सब्ज़ी है वो आती है हमारी करेले की सब्ज़ी। इसको हम गर्मियों में उगा सकते हैं अच्छे से। ये देखें, आप देख सकते हैं यहाँ करेले की जो है वो लगभग हार्वेस्टिंग के लिए तैयार होने को है। इसमें फ्लावर वगैरह लगने जो है वो शुरू हो गए हैं। फिफ्थ नंबर पे हम बात करते हैं जैसे प्याज, लहसुन हो गया, तो हरा हरा घर का प्याज जो है इसकी जो लीव्स होते हैं वो हर सब्ज़ी में जो है फ्लेवर के लिए अच्छी मानी जाती हैं। धनिए के साथ मिक्स करके इनको हम फ्लेवर सब्ज़ी को और बढ़ा सकते हैं। तो देखें आप, हम प्याज भी आसानी से घर में उगा सकते हैं। यहाँ पे सारा ये प्याज ऑलमोस्ट जो है वो ग्रो हो चुका है। फ्लेवर के लिए नेक्स्ट अगर हम बात करें तो धनिया। धनिया भी सब्ज़ी में सब्ज़ी में, दाल में, हर फूड आइटम में जो है वो एक फ्लेवर अलग से ही देता है, जो कि गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है। गर्मी के मौसम में इतनी अच्छी खुशबू जब खाने की आएगी तो अपने आप गर्मी दूर भाग जाती है। तो ये कुछ एक सब्जियां थी, कुछ एक मसाले हैं जो मतलब हम आसानी से अपने होम gardening में इनको ग्रो कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।